तो एलो बच्चोव 17 question को कैसा किया जाए तो देखे बच्चे ये भी काफी अच्छा question है तो ये है बच्चो देखो अंडर रूट 32 माइनस अंडर रूट 5 whole की पावर 1 by 3 multiply अंडरूट 32 प्लस अंडरूट 5 वोल की पाउर 1 वाय 3 तो देखो बच्चो हमने आपको एक एक वह बताया था मैंने आपको indices का एक law बताया था देखो बच्चो अगर 5 की power 3 है और 3 की power भी 3 है तो ये दोनों multiply होते हैं और power same रहती है तो देखो 5, 3, 15, 15 और 3 हो जागा है तो ऐसी देखो ये दोनों अलग-अलग है ये ये अलग है ये अलग है ये अलग है पर power same है तो ये दोनों multiply होंगे और power same रहेगी तो देखो तो देखो ये हो जाएगा अंडर रूट 32 माइनस अंडर रूट 5 अंडर रूट 32 प्लस अंडर रूट 5 1 बाइ 3 ठीक है ना ऐसे गर कर अब देखो ये a माइनस b है और ये a प्लस b तो ये होता है a स्क्वार माइनस b स्क्वार स्क्वार माइनस b स्क्वार ये हमने पढ़ा है तो देखो ये हो जाएगा 32 माइनस 5 की पावर 1 बाइ 3 तो ये हो जाएगा 27 की पावर 1 बाइ 3 और 3 की पावर 3 को मैं लिख सकता हूँ 27 तो 3 की पाउर 3 into 1 upon 3 तो यह कट जाएगा 3 से 3 तो answer आजागा मेरा 3 तो कितना easy था है question देखो आपको यह अगर यह identity नहीं पता होगा ना तो आप नहीं कर पाऊगे question बड़ा tough हो जाएगा यह देखो यह वाला यह वाला पार्ट अलग था यह वाला पार्ट अलग था पर बेस देखो बेस अलग था पर power सेम थी तो मैंने बेस को multiply कर लिया और power उपर है जेट इस आ गई तो अब हम करेंगे second part इसका देखो बच्चो अब हम करेंगे 17 का second part अब देखो बच्चो यह काफी अजीब सा कुछन लग रहा है अब हमने multiplication आपको सिखाया था कैसे होता multiplication पहले म इसको इससे करता हूँ फिर इसको इससे करता हूँ फिर इसको इससे करता हूँ फिर मैं इसको इससे करूँगा फिर इसको इससे करूँगा फिर इसको इससे करूँगा तो काफी आराम से हमें करना पड़ेगा तो देखो पहले मैं करता हूँ multiplication मैंने बताया है आपको पहले 3, मैं इसको लिखता हूँ यहाँ पर, और यह पूरा गब पूरे targets मैं हाँ उतार देता हूँ, x की पाउर 2 बाए 3 प्लस 1, प्लस x की पाउर माइनस 2 बाए 3 फिर अब मैं यह लिखता हूँ, माइनस x की पाउर, माइनस 1 बाए 3 अब ये फिर दौारा से मैं पूरा उतार देता हूँ X की पावर 2 by 3 प्लस 1 प्लस X की पावर minus 2 by 3 देखो इसको मैंने 2 बार लिख लिया और इसको मैंने एक बार इस साथ multiply आगा minus इसके बाद इसके साथ एक बार multiply आगा अब multiply करते रहो भच्छो काफी मज़ा आता है वैसे multiplication में तो हो जाएगा x की power 1 by 3 into इंटो हो जाएगा यह हो जाएगा बच्चो 2 by 3 and 9 यह हो जाएगा सिद्धे-सिद्धे फिर यह हो जाएगा बच्चो x की power 1 by 3 फिर बच्चो plus x की power minus 2 by 9 फिर बच्चो यह minus है तो मैं अब यह minus लिखूँँगा अब यह हो जाएगा x की power 2 into देखो minus 1 upon 3 into 2 upon 3 तो यह हो जाएगा बच्चो minus 2 upon 9 तो जाएगा minus 2 upon 9 फिर बच्चो plus minus minus plus minus minus फिर यह देखो यह तो 1 के साथ है तो सिद्धे-सिद्धे में x की power minus 1 by 3 लिख देता हूँ फिर plus minus minus x की power देखो बच्चो अब देखो minus 1 by 3 into minus 2 by 3 तो यह plus हो जाएगा minus minus plus हो जाता है और यह हो जाएगा बच्चो 2 की power 9 अब बच्चो ध्यान से देखो जो जो कट रहा है उसको तो काड़ दो अभी अभी देखो यह plus का है और यह minus का है तो यह देखो यह मैंने इसको काड़ दिया ठीक है और देखो कुछ कट रहा है और देखो कुछ कट रहा है हाँ देखो यह plus का यह minus का यह भी कड़िया और कुछ कट रहा है और कुछ नहीं कट रहा अब बच्चो बच्चा क्या हम पे बच्चा x की पाउर 1 बाई 3 माइनस x की पाउर माइनस 1 बाई 3 अब बच्चो अब ध्यान से देखो ध्यान से देखो इस माइनस को मैं प्लस कर सकता हूं x की पाउर 1 बाई 3 माइनस 1 अपॉन x की पाउर 1 बाई 3 कर सकता हूं इसको बिल्कूल कर सकता हूं तो ये मेरा आ गया है अब ध्यान से देखो बच्चो ध्यान से देखो मैं क्या कर सकता हूं अब देखे अब मैं क्या करूं ध्यान से देखो तो देखो माइनस कर रहा नहीं देखो माइनस कर रहे है देखो ध्यान से देखो माइनस कर रहे है अब मैं क्या गर सकता हूँ ध्यान से देखो अब बच्छो देखो अब बच्छो आंसर है पीजे अब ये ऐसे कैसा आएगा देखो बच्छो बड़े ध्यान से देखो कि बड़ा सोच समझ के मैंने बताया है कि अगर मैं एक example लेता हूँ आपको let's suppose अगर यह x के जगा न 8 की पावर 1 by 3 होता ठीक है minus 8 की पावर minus 1 by 3 अब ध्यान से देखो है क्या है गाँजा अब ध्यान से देखो बहुत confusion होता है ऐसे में तो अगर मैं इसको लिख सकता हूँ 2 की पावर 3 into 1 by 3 minus 8 की पावर 3 into minus 1 by 3 कड़िया देखो तो यहां के तपजा 2 और यहां बचा 1 by 2 तो देखो x क्या है x minus 1 by x तो देखो यह इससे आप compare कर सकता हो ऐसे करकर आया है x minus 1 by x अगर मैं इसको एक्जामपल यह एक्जामपल है एक्जामपल दिया कि यह कैसा आया है आपर तो अब आपको समझ में आगया होगा कि यह कैसा आया है ओके बच्चो